हेलो फ्रेंज, मैं हूँ सौम्या, सौम्याज किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं पनीर इस्टिक, ये एक स्नेक्स है पनीर इस्टिक बनाने के लिए हमको चाहिए पनीर, शिमला मिर्च, बेसन, हरा धनिया महीन कटा हुआ किचिन किंग मसाला, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, प्याज, पानी, चाट मसाला, नमक और अदरक हरी मिर्च का पेस्ट ये हमने 200 ग्राम के करीब पनीर लिया है, इसकी क्यूप्स काट लिये हमने चौकर चौकर अब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून के करीब किचिन किंग मसाला, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून चाट मसाला, थोड़ा सा नमक और इसको मिक्स कर देंगे सब कूश बेसन यह हाफ को बेसन है बेसन में डालेंगे लिया एन्सपून ये वन- फो टी स्पून गरम मसाला थोड़ा सा नमक क्योंकि हमने पनीर में भी नमक डाला है और चाट मसाला भी है चुटकी भर लाल मिर्च पाउडर हाफ टीस्पून अध्रक और मिर्च का पेस्ट और वन टेबल इस्पून के करीब हरा धनिया अब इसको हम एक पेस्ट बना लेंगे पेस्ट बन करके तयार होगे बहुत ज्यादा गाडा नहीं करने और बहुत ज्यादा पतला भी नहीं करना है पेस्ट को हमें यह हम टूथपिक लाएंगे टूथपिक में लगाएंगे स्क्वेर शेप में कटी हुई प्याज इस तरीके से इसके बाद हम लगाएंगे हम पनीर का पीस पिस जो हमने मसाला लगा करके रख दिया है अब इसके बाद हम इसमें लगा देंगे एक शिबला मिर्च का पीस इस तरीके से ऐसे ही हम सारी स्टिक्स बना बना करके रख लेंगे यह हमारे सभी पनीर स्टिक बन करके तयार हो गए हैं हमने कड़ाई में ओईल गरम करने के लिए रख दिया है हमने जो पनीर की इस्टिक बनाई है उसको हम बेसन की घूल में डिप करेंगे बहुत जादा मौटी कोटिंग नहीं करेंगे और हलकी पतली कोटिंग हुई है अब हम गरम तेल में इनको डाल देंगे इसी तरीके से सभी पनीर इस्टिक को हम तल लेंगे हम पनीर इस्टिक को तल लेंगे इस लेके हमें निकाल लेंगे इस जड़ी इस्टिक को तल लेंगे इनमारे सभी पनीर इस्टिक को तैयार हो गए हैं इस प्लेट में हम पनीर इस्टिक को सर्व करेंगे ऊपर से रालेंगे थोड़ासा चाट मसाला चटनी और सौंस के साथ पनीर इस्टिक को सर्व करेंगे अगर आपको यह रेसीपी पसंद आई तो प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और कमेंट करें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और शेर करें रेसिपी को थैंक यू